मैं गैरेंटी दे रहा हूं आपने देखा नहीं होगा यारा डिजाइन वेल्कम बैक टू मैं चानल आज फिर से आचुके हम एक फ्रेश वीडियो लेके और आज की वीडियो में हम कई डिजाइन न्यू चैस्टर फिल्ड में कई न्यू डिजाइन के सोफे कई बैड भी दिखाएंगे आपको चेर्स भी दिखाएंगे और न्यू डिजाइन लौंज हुआ है 2023 में वो भी दिखाएंगे चैस्टर फिल्ड का और आपने जो कहीं देखा नहीं होगा ऐसा डिजाइन दिखाएंगे आपको आज तो शुरू करते हैं अपनी वीडियो से तो पहला डीजैन हमारा यह है Yo i7 वैंशाच्टर राँच,, जैसले आपको मैंने पहली वीडियो में बताय था यह रोयल चैस्टर का बाजु जो है राउंड होता है लो और इसमें इसमें राउंड होता है यह इंसाड से प्लेन होता है यह लेदराइट में बना हुआ है इसकी बोडर में भी हमने चैस्टर बग कर रहा है और इसमें के आगे हमने थंपिंस पर कर रहा है यह सारा हैंड वर्क है ना कि गन से लगा हुआ है यह सारा हैंड वर्क है और मैंने आपको पहले भी बताया था कि आपको अगर सोफे की चैकिंग करनी है तो यह प्लेट से देख लिया करो आप और यह वही सोफा है जिसको मैंन बहुत ही अच्छी लूग देती है आपके घर में जाके इसमें SS के लैग दिये हुए और अंदर फिल्ड डिजाइन कर रहा है यह हमारा अब आने कि यह थ्री सीट रहा है हमारा इसकी सीट तीन पीस में डिवाइड है इसमें भी हमने हैं थंपिंस का वर्क कर रहा है अगर आपको यह सोफा अच्छा लगाओ तो कमेंट करना जरूर एक सोफा हमारा यह है लेदर आइड में यह पूरा पूर लेदर आइड में पूरा यह पूरा चेस्टर है लादर में लूप चेस्टर की अलग ही आती है पस यह रिंकल नहीं जाते इसके पर लेदर या लोग लेते हैं का प्तार लोग स्वेड में लेते हैं लेदर में ज्यादा लेते नहीं कूंकि फिनिश्ध थोड़ी आउट आती है इसकी ठेस्टर फ्यल्ट गी описании इसकी भी सीट तीन पीस में डिवाइड है इसमें भी एसस के लैग दियो है हमने यह पूरो सोफा लेदराइट में यह आप इसकी यही कुल्टिंग हमारी पूरी ऐसे करके पीछे राउंड होके वापिस यहां आके वापिस यहां आके यहीं से चल रही है अब बात करते हैं अपनी चेयर की आप इसको चेयर भी उसकर सकते हैं घर में भी उसकर सकते हैं जैसे भी उसकर सकते हैं यह काफी बल की चेयर है काफी साइज बहुत इसका बहुत बढ़ा इसमें चेश्टर वक्कर रगाम ने इसमें बटन्स नहीं है अगर आपको बटन्स चीए तो बटन्स भी लग जाएंगे अब आतने जैसे कि मैंने आपको बोला था कि यह डिजाइन आपने देखा नहीं होगा 2023 का इडिजाइन लॉंच हुआ है वो डिजाइन यह है अब पहले ओवर्लुक लोश्की यह कुछ सोफ है कि इसमें हमने चेस्टर बाक बैक साइड में कर रहा है इसके पूरा बाक है इसके इसके इन्साइड हमने कुष्णिंग करी भी है इसके कुशनों में फाइवर यूज की विए वह भी रिलाइन्स की फाइवर है जो कि कमफर्ट आपको बहुत अच्छा देती है रिलाइन्स की फाइवर टॉप पर यह नंबर वन पर रिलाइन्स की फाइवर जितना भी दबा लूँ दबेगा नहीं और इसमें हैवी यह चालिस डेंसिटी का गद्दा यूज किया हुए इंसाइड कुशन की विए बटन डाले वें कुशन के अंदर जो आप जो लोग अच्छी करते था सोफे की थोड़ी और यह फैब्रिक भी अच्छा रगता है इस सोफे पर आप चाहो तो इसको बैल बड में भी बनवा सकते हो जैसी चाहे आपको वैसे बना हो सकते हो और आपको इसके अगर आपको इसके कुशन का फैब्रिक लगची और बैक साइड फैब्रिक लगची वह भी हो जाएगा वह भी अच्छा लुक देगा आपके घर में यह इसका पीछे का लुक है यह हमारी सेटी लेदर आयट में इसकी आप पलेट्स चैक कर सकते हो कही तक निसाई बड़ेट्स वहले हैवी से हेवी बन्दा बैठ जा है प्लेट्स इसकी कही से कही तक निभिड़ेगी घी यहामारी हाईप एगट चेईर ह में कि इसकने एक प्रेख कि एक पैर है कि एक पैर है एक कि अलिधा इसका और यह अज़ियर अप placed जगा देख्योंग बहुत जगा पर ये प्रिंट इंड फैब्रिक का वर्क पाई पर नहीं देखा होगा चेर में किसी च्रमें रख नहीं देखा हुगbrush यह हमारे चेट्र ऑफ़ां स्की सीट में भी अगर कर तक हम ने कि नया इटालियन डिजाइन सोफा है इसकी बैक भी टिल्ड है और आगे से बाजू भी टिल्ड है यह विंग शेयर है मैं आपको पीछे दिखाई ती चेस्टर फिल्ड का हमारे एक सैट है जो हमारे रेगुलर टेस्टर फिल्ड है वह है यह थ्री टू सेंटर डेबल दो है कुछ पीस्ट फिल्ड के राइल नि魚 हो रहे हैं मैं आपको भी दिखाता हूं यह हमारी । शेटिंग делать हो BUT za सेटिंग एब होरी है हमारी और यह सारा माल R bakaओ आमने एक हमसिता है कर दिखाने I hope कि मैंने आपको सब चीज की information मैंने दे दियोगे और आपको एक बार हर item close up से दिखाता हूँ आपको यह बैड है हमारा चेश्टर फिल बैड है यह हमार यह सोफा लैदर है यह विंग चेर है हमारी यह हमारा चेश्टर सोफा है इसका थंपिंस वर्ग देखो इकवल इकवल लिए और सारा हैंड मेड है यह हमारी हाइब चेश्टर है इसका पीछे का लोग कुछ ऐसा हता है इसके पीछे थंपिंस वर्ग कर रहा हैंगे यह हमारा अब आपने देखा ही नहीं होगा ऐसा डिदेन जो आपको इस बार लॉंच करा हैंगे यह पीछे से बहुत अच्छे लोग आती है इसके चैश्टर यह बहुत अच्छा लगता है इस पर चैश्टर वर्ग है हमारी चेहर है इसको बोल सकते हैं यह हमारा सोफा चैश्टर फिल्ड ओल चैश्टर फिल्ड सोफा इसके आउट साइड हमने प्लेन डिजाइन कर रहा है पीछे से बस ट्रिल्ड है यह सोफा यह हमारा चैश्टर फिल्ड सोफे का सेट है त्री त्री टू सेंटर टेवल दो पूफ यह पूरा सेट चैश्ट फिल्ड का है जो हमारे रागुलर चैश्ट फिल्ड है यह विंग चेर है आपको पीछे दिखाई दिए इस सोफार इसका क्लोजब लो आप यह हमारा ओटो मैन है यह ओटो मैन है जैट फिल्ड में तो यह कुछ हमारे आज के सोफे का डिजाइन है आई होप की आप आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे हो तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना कमेंट करना शेर करना और सब्सक्राइब करना थैंक यू फर वोचिंग बाई